गुड आफ्टरनून एवरीवन, मैं हूं नार्जा, आप सबका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरी चैनल N.B pharma classes में। सो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं बी फार्मा फिफ्थ सेमेस्टर की फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस सब्जेक्ट की यूनिट वन के लेक्चर टू डिस्कस करूंगी, जिसमें हमारा टॉपिक रहेगा legal definitions of schedule to the act and schedule to the rules. Guys, मेरी जो फर्स्ट वीडियो थी ड्रग एंड Cosmetic Act में, तो वो वीडियो में मैंने ये डिस्कस की थी Drug and Cosmetic Act 1940 and its rules 1945 जो है इसका इंट्रोडक्शंस क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है और कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस के बारे में भी डिस्कस की थी। देन आज के इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे legal definitions of schedule to the act and schedule to the rules. Guys, मैं आप लोगों को समझाने के साथ साथ फ्री हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड कर दूंगी और लास्ट में जो फोटो रहेगा उसको भी शेयर कर दूंगी, आप लोग स्क्रीनशॉट लेके खुद का नोट्स बना सकते हो। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं legal definitions of schedule to the act and schedule to the rules. देखिए यहाँ पे दो टर्म्स है, schedule to the act and schedule to the rules both are different series. Schedule to the act और schedule to the rules जो होता है ये दोनों अलग-अलग सीरीज होती है। मैंने पिछली वीडियो में आप लोग को अच्छे से समझाया था कि ड्रग एंड Cosmetic Act जो है वो 1940 में आया था, देन इसके बाद 1945 में उसका रूल्स को लागू किया गया था। तो वो जो एक्ट है तो उसके शेड्यूल्स को अलग रखा गया और रूल्स के शेड्यूल्स को अलग रखा गया। तो हम वन बाय वन देखेंगे कि शेड्यूल्स टू द एक्ट। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि शेड्यूल्स टू द एक्ट क्या होती है। देखिए, there are two schedules to the act are, ठीक है, फर्स्ट शेड्यूल और second schedule. Schedule to the act को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, फर्स्ट शेड्यूल और सेकेंड शेड्यूल में। फर्स्ट शेड्यूल में क्या बोला गया है, it comprises the list of books of reference of Ayurveda, Siddha and Unani medicine. There are 57 books of Ayurveda, 30 books of Siddha and 13 of Unani tip system. तो हमारा जो फर्स्ट शेड्यूल है तो उसमें ये बोला गया है जितनी भी आयुर्वेदिक, सिद्धा और यूनानी मेडिसिन की बुक्स होता है तो उनके बारे में अगर कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो हमें, तो हमें first schedule to the act के अंदर ही मिलेगी, जिसमें ये बोला गया है 57 बुक्स आयुर्वेदा की है, 30 बुक्स सिद्धा की है और 13 यूनानी टिप सिस्टम की है। तो गाइज, अगर आपको किसी भी आयुर्वेदिक, सिद्धा और यूनानी मेडिसिन की बुक्स के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो कौन-कौन सी बुक्स आती है तो आपको first schedule to the act के अंदर ही मिलेगा। अब हम देखते हैं सेकेंड शेड्यूल। सेकेंड शेड्यूल में क्या है, it comprises of the standard to be complied with for imported drugs, manufacturers of drugs, their sale, stocking and storage its. ठीक है, सेकेंड शेड्यूल के अंदर क्या चीज़ रखा गया है कि कोई भी ड्रग्स की अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो, उसका इंपोर्ट करवाना चाहते हो, स्टॉकिंग या स्टोरेज करवाना चाहते हो, तो उसके लिए हमें कौन-कौन से स्टैंडर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो सब हमें कहाँ मिलेगा, second schedule to the act के अंदर मिलेगा।
Then अभी हम कुछ इम्पोर्टेंस पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे, जो पॉइंट्स है अपेंडिक्स, ठीक है, कि ड्रग एंड Cosmetic Act में कितनी अपेंडिक्स है। देखिए, there are totally six appendix are included in Drug and Cosmetic Act. और ये जो अपेंडिक्स है ये क्यों दिया गया है, ये अपेंडिक्स को लाने का मेन मोटिव ये है, जैसे कि आप कोई भी ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग करते हो तो उसको मार्केटिंग करवाने के लिए मार्केट में प्रोवाइड करने से पहले आप क्या करते हो, किसी भी ड्रग्स की clinical trial, pre clinical trial करते हो और उन सब की डाटा आप साथ में जमा करते हो। तो ऐसा कौन सी डाटा किस, अ, अपेंडिक्स के साथ जमा करनी है तो वो सब हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे अपेंडिक्स पढ़ेंगे तो मिलेगा। देखिए फर्स्ट अपेंडिक्स, अपेंडिक्स फर्स्ट में क्या है, data required to be submitted with applications for permissions to market a new drugs. कोई भी न्यू ड्रग्स को मार्केटिंग करवाने के लिए, ठीक है, तो उसके साथ क्या करना पड़ेगा, उस ड्रग की जो पूरी डाटा है उस डाटा को उस एप्लीकेशन के साथ हमें क्या है अपेंडिक्स फर्स्ट में जमा करनी पड़ेगी। Appendix second, format for submissions of clinical trial reports, ठीक है, जो भी क्लिनिकल ट्रायल की रिपोर्ट्स हम निकालते हैं तो क्लिनिकल ट्रायल हम क्यों करते हैं किसी भी मेडिसिन की, उसकी पोटेंसी और एफिकेसी को चेक करने के लिए। तो जो क्लिनिकल ट्रायल की जो रिपोर्ट है उसको एप्लीकेशंस के साथ हमें अपेंडिक्स सेकंड में जमा करनी पड़ेगी। अपेंडिक्स थर्ड, अपेंडिक्स थर्ड में क्या होती है, animal toxicity requirement for clinical trial and marketing of a new drugs. किसी भी न्यू ड्रग्स को मार्केटिंग करवाने के लिए हमने जो एनिमल टॉक्सिसिटी मतलब जो प्री क्लिनिकल ट्रायल की थी तो उसकी टॉक्सिसिटी जो रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को और क्लिनिकल ट्रायल की जो रिपोर्ट है उन दोनों को साथ में मिला के हमें उस एप्लीकेशंस के साथ अपेंडिक्स थर्ड में जमा करनी होगी। अपेंडिक्स फोर, अपेंडिक्स फोर में ये बोला गया है number of animals for long term toxicity studies, ठीक है, जब हम एनिमल्स के ऊपर ट्रायल करते हैं प्री क्लिनिकल ट्रायल तो उस टाइम जो डोज दिया जाता है उसका साइड इफ़ेक्ट हमें, टॉक्सिसिटी इफेक्ट हमें चाहे एक हफ्ता में दिखाई दो, चाहे एक महीने के बाद दिखाई दिया हो या चाहे एक साल के बाद दिखाई दिया हो, तो उसके जो टॉक्सिसिटी हमें रिपोर्ट मिला है तो उस सारे रिपोर्ट को एक साथ में एप्लीकेशंस के साथ हमें अपेंडिक्स फोर में जमा करनी है। अब आया अपेंडिक्स फिफ्थ, ठीक है, अपेंडिक्स फिफ्थ में क्या है, patient consent from for participation in a phase one clinical trial. Guys, phase one clinical trial कब किया जाता है, जब हम कोई भी ड्रग्स को बनाते हैं तो उस ड्रग को बनाने के बाद किसी एक हेल्दी वॉलेंटियर के ऊपर हम इसको यूज़ करते हैं और देखते हैं कि उनकी बॉडी में क्या रिएक्शंस आया है। तो वो जो जिस पर्सन के ऊपर हम यूज़ करते हैं ना तो उनका कंसर्न फॉर्म लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनकी इजाज़त लेना ज़रूरी है। और जब ये प्रोसेसिंग होती है ना उस टाइम एक रिपोर्ट बनता है तो उन सारी रिपोर्ट को हमें अपेंडिक्स फिफ्थ के अंदर जमा करनी पड़ती है। अपेंडिक्स सिक्स, अपेंडिक्स इसमें ये बोला गया है four groups of fixed dose combinations and their data requirement, ठीक है।
जो भी ड्रग्स बनता है तो वो मार्केट में जब आता है तो एक फिक्स डोज में आती है। जैसे कि मान लो अपने पैरासीटामोल टैबलेट बनाए तो उसका डोज क्या होता है, फिक्स होती है six hundred M G, five hundred M G, three fifty M G, two fifty M G. तो ये जो एक फिक्स डोज कॉम्बिनेशन है ना, उसको अलग अलग फोर ग्रुप्स के ड्रग्स के साथ देनी है और उसका जो एक्शंस है वो देखना है और उसका रिपोर्ट फिर हमें क्या करना है, उस एप्लीकेशंस के साथ अपेंडिक्स सिक्स में जमा करनी है। गाइज ये जो अपेंडिक्स है ना, इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है, अगर कोई ड्रग्स अगर मार्केटिंग करवाना चाहते हो आप, तो मार्केटिंग करवाने से पहले आपको कौन-कौन सी डाटा किस-किस अपेंडिक्स के साथ में जमा करनी है, उन सब के डिटेल्स इस अपेंडिक्स के अंदर दिया गया है। अब हम स्टार्ट करते हैं शेड्यूल टू द रूल्स। इतनी देर हमने ये समझाया था कि शेड्यूल्स टू द एक्ट क्या होती है, वो कितनी टाइप्स की है। शेड्यूल टू द एक्ट जो है वो टू टाइप्स की थी, फर्स्ट शेड्यूल और सेकंड शेड्यूल। फर्स्ट शेड्यूल में जितनी भी आयुर्वेदिक, सिद्ध और यूनानी मेडिसिन की ड्रग्स थी, तो उन ड्रग्स की जो बुक्स है उनके बारे में इंफॉर्मेशन था। सेकंड शेड्यूल में जितनी भी ड्रग्स हमारी मैन्युफैक्चरिंग करनी हो, इंपोर्ट करवानी हो, सेल करवानी हो और स्टॉकिंग करवानी हो, तो उन सबके अगर स्टैंडर्ड हमें देखना है तो हमें कहाँ मिलेगा, second schedule to the act के अंदर मिलेगा। और देन इसके बाद में हमने ड्रग एंड Cosmetics Act की कुछ अपेंडिक्स के बारे में बात की थी, जिसमें टोटल सिक्स अपेंडिक्स था। एंड अभी हम स्टार्ट करेंगे schedule to the rules. Schedule to the rules देखिए, there are different schedule to the rules are. Schedule to the rules है जो है वो कितने टाइप्स की है। हमारी जो ए से लेके वाई तक जितनी लेटर है, ठीक है, उनके अंदर शेड्यूल्स को अच्छी से डिज़ाइन किया गया है। अब देखिए फर्स्ट शेड्यूल जो होता है schedule A, P pharma for the applications for the licence issues and renewals of licence for sending memoranda under the act. ठीक है, इसमें ये बोला गया है कि अगर आप किसी भी लाइसेंस को इशू करवाना चाहते हो या लाइसेंस की रिन्यूअल करवाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करनी पड़ेगी। तो वो कौन से लाइसेंस के लिए आपको कौन सी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करनी है, उन सब के डिटेल्स आपको कहाँ मिलेगा, शेड्यूल ए के अंदर मिलेगा। शेड्यूल बी, शेड्यूल बी में ये बोला गया है rate of fee for the test और analyse by the central drug laboratory और द स्टेट ड्रग लेबोरेटरी। इसमें ये बोला गया अगर कोई भी ड्रग्स को आप मार्केटिंग करवाना चाहते हो, ठीक है, तो उससे पहले आप क्या करते हो, टेस्टिंग करवाते हो। वो टेस्टिंग कहाँ होता है, सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी या स्टेट ड्रग लेबोरेटरी में किया जाता है गवर्नमेंट एनालाइज के द्वारा। तो उसके लिए हमें कितना फीस जमा करनी पड़ेगी, उन सारी फीस की डिटेल्स हमें कहाँ मिलेगी, शेड्यूल बी के अंदर मिलेगी।
Schedule B one, schedule B one में क्या दिया गया है? Fee for the test और analyse by the pharmacopoeia laboratory और इंडियन मेडिसिन और the government analyse. Schedule B one के अंदर ये बोला गया है कि अगर आप किसी भी सैंपल या ड्रग्स को फार्माकोपिया लेबोरेटरी या इंडियन मेडिसिन लेबोरेटरी के अंदर गवर्नमेंट एनालाइज के द्वारा टेस्टिंग करवाना चाहते हो तो उसके लिए आपको कितनी फीस जमा करनी पड़ेगी, उन सब के डिटेल्स आपको Schedule B one के अंदर मिलेगा। Schedule C, Schedule C में क्या बोला गया है? List of biologicals and other special products which import, sale, distributions and manufacturers are government by the special provision. Schedule C के अंदर वो सारा बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स आता है जिसको हम पेरेंटरली यूज़ करते हैं, जो हमें मेराइन प्रोडक्ट्स और प्लांट्स और मेराइन एनिमल्स से ऑब्टेन होता है। तो उनकी अगर हमें मैन्युफैक्चरिंग करनी हो, डिस्ट्रीब्यूशंस करनी हो, सेल करवानी हो या इंपोर्ट करवानी हो, तो उन सब के लिए गवर्नमेंट की तरफ से जो प्रोविजंस लगाया गया है वो सब क्या है, उनकी डिटेल्स हमें Schedule C के अंदर मिलेगी। Schedule C के अगर एग्जाम्पल के बारे में बात करें तो sera, vaccine, toxin, antigen, antitoxin, insulin, adrenaline और पिट्यूटरी प्रोडक्ट्स। ठीक है, मैं यहाँ पे सम, आप लोगों को समझाने के लिए कुछ नोट्स की तरह लिख दिए। This biological substance which administered parenterally this comes under the schedule C. जो बायोलॉजिकल सब्सटेंस हम पेरेंटरली यूज़ करते हैं तो उसको हम कहाँ रखेंगे, Schedule C के अंदर रखेंगे। ठीक है, अब देखिए schedule C one, schedule C और Schedule C one दोनों सेम होता है, बट इसमें क्या डिफरेंस है अभी देखेंगे। List of other special products which import, sale, distributions and manufacturers are government by the special provisions. Schedule C one में ये बोला गया है जो भी बायोलॉजिकल या अदर सब्सटेंस होती है उसको अगर मैन्युफैक्चरिंग करवानी हो, डिस्ट्रीब्यूशंस करवानी हो, सेल करवानी हो, इंपोर्ट करवानी हो, तो उन सब के लिए गवर्नमेंट की तरफ से जो प्रोविजंस लगाया गया है वो क्या है, उन सब के बारे में पूरी डिटेल्स हमें Schedule C one के अंदर मिलेगी। Schedule C one की डिटेल्स ये देखिए, एग्जाम्पल क्या है, digitalis products, adrenaline, fish, liver, liver extract, vitamin, niacin, ergot products. ठीक है, और अभी ये देखेंगे कि Schedule C और सी वन में डिफरेंस क्या है। Schedule C में क्या था, जो भी बायोलॉजिकल सब्सटेंस हम पेरेंटरली यूज़ करते हैं उसको हम Schedule C के अंदर रखते हैं। और इसमें ये देखिए Schedule C one में this biological substance which can not the administrate parenterally this comes under the schedule C one. जो बायोलॉजिकल सब्सटेंस हम पेरेंटरली यूज़ नहीं करते हैं उन सारी सब्सटेंस को हम कहाँ रखेंगे, Schedule C one के अंदर रखेंगे। तो गाइस आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा schedule C and C one में क्या डिफरेंस है। Schedule C और सी वन दोनों में बायोलॉजिकल सब्सटेंस आती है, बट जो बायोलॉजिकल सब्सटेंस हम पेरेंटरली यूज़ करते हैं उनको हम Schedule C के अंदर रखते हैं, और जो बायोलॉजिकल सब्सटेंस हम पेरेंटरली यूज़ नहीं करते उनको हम Schedule C one के अंदर रखते हैं। ठीक है, Schedule D, schedule D में क्या बोला गया है? List of drug exempted from the provisions to import of drugs, ठीक है। लिस्ट ऑफ ड्रग्स एग्जम्प्टेड मतलब जिन सब ड्रग की इंपोर्ट करवाने की टाइम हमें गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा छूट मिली है, उनकी पूरी रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करना पड़ता है, ऐसी ड्रग्स की लिस्ट को कहाँ मिल रखा गया है? Schedule D के अंदर रखा गया है। Schedule E one, ठीक है, Schedule E one में ये बोला गया है list of poisonous substance under the Ayurvedic including Siddha and Unani systems of the medicine. जो भी यूनानी और सिद्धा या you Ayurvedic medicine है तो उन सब की जो पॉइजनियस सब्सटेंस है वो सारा कहाँ रखा गया है? Schedule E one के अंदर रखा गया। Schedule ई, ये Schedule ई सिर्फ आप लोग को समझाने के लिए मैं यहाँ लाई हूँ। ये 1982 में जो अमेंडिंग किया गया था उस टाइम इसको हटाया गया और Schedule E one को लाया गया है, ठीक है। Schedule ई में क्या था? ऑल जितनी भी हमारी पॉइजनियस सब्सटेंस थी तो उनकी सारा लिस्ट कहाँ रखा गया था? Schedule ई में रखा गया और इसको अभी हटा के अब Schedule E one को लाया गया 1982 में। Schedule F, Schedule F में ये बोला गया है requirement for the functionings and operations of the blood bank and और फॉर प्रिपरेशंस ऑफ ब्लड कंपोनेंट। मतलब अगर हमारे ब्लड से रिलेटेड, ठीक है, कोई भी कंपोनेंट खुलनी है, जैसे जैसे ब्लड प्लेटलेट की लेबोरेटरी ओपन करनी हो या आपको ब्लड बैंक खोलनी हो तो उसके लिए आपको कौन कौन सी इक्विपमेंट की ज़रूरत होगी और कौन कौन सी चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी आपको, तो उन सब की डिटेल्स आपको कहाँ मिलेगा? Schedule F के अंदर मिलेगी। Schedule F one, schedule F one में ये बोला गया है provisions for bacterial vaccines, viral vaccines, antisera, diagnostic agent, ठीक है। ये जो bacterial vaccines, viral vaccines, antisera है, ये सब क्या होता है? हमारे ब्लड के थ्रू हमारी बॉडी में दिया जाता है, तो ये भी ब्लड से ही रिलेटेड ही है। तो इसमें ये बोला गया है कि viral vaccines, bacterial vaccines, एंटीजे antisera जो है या डायग्नोस्टिक एजेंट है, उनके प्रिपरेशंस करने में, उनको बनाने के लिए हमें गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या प्रोविजंस लगाया गया है, उन सब के डिटेल्स हमें कहाँ मिलेगा? Schedule F one के अंदर मिलेगा। Schedule F one को भी अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया गया है, जैसे Schedule F one part one, ठीक है, provisions applicable, applicable to the productions of all bacterials and viral vaccine. जितनी भी वायरल्स और बैक्टीरियल वैक्सीन्स के लिए प्रोविजंस लगाया गया है वो सारा प्रोविजंस हमें कहाँ मिलेगी? Schedule F one के पार्ट वन के अंदर मिलेगी। Schedule F one के पार्ट टू के अंदर हमें क्या मिलेगी? Provisions applicable to the productions of all sera from living animals. जो भी लिविंग एनिमल से ऑब्टेन होता है जो सीरा, तो उनके अगर मैन्युफैक्चरिंग करनी हो तो उनके लिए कौन कौन सी प्रोविजंस लगाया गया है गवर्नमेंट की तरफ से, उन सब की डिटेल्स हमें Schedule F1 के पार्ट टू के अंदर मिलेगा। Schedule F1 की पार्ट थ्री, जिसमें यह बोला गया provisions applicable to the manufacture and standardizations of a diagnostic agent. किसी भी डायग्नोस्टिक एजेंट को बनाने के लिए क्या क्या प्रोविजंस लगेगी, उसका स्टैंडर्डाइजेशंस क्या है, उन सब की डिटेल्स हमें Schedule F1 के पार्ट थ्री के अंदर मिलेगी। Schedule F2, ठीक है, Schedule F2 में ये बोला गया है standard for surgical dressing. Surgical dressing, ठीक है, सर्जिकल ड्रेसिंग हम क्यों यूज़ करते हैं? हमारी ऑपरेशन के दौरान ब्लीडिंग को रोकने के लिए, या किसी के एक्सीडेंट हो जाती है तो उस टाइम जो ऑपरेशन होती है तो उस टाइम ब्लीडिंग को रोकने के लिए हम सर्जिकल ड्रेसिंग को यूज़ करते हैं। तो इसमें ये बोला गया कि अगर सर्जिकल ड्रेसिंग से रिलेटेड आपको कोई भी जानकारी चाहिए होगी, उसका मैन्युफैक्चरिंग कैसी होती है, तो सबके डिटेल्स आपको कहाँ मिलेगा? Schedule F2 के अंदर मिलेगा। Schedule F three, schedule F three में ये बोला गया standard for sterile sterilize umbilical tape. जो भी अम्बिलिकल टैप होती है ना, जितनी प्रकार के अम्बिलिकल टैब है तो उन सब की स्टेरिलाइजेशन कैसी होती है, तो उन सब की डिटेल्स हमें Schedule F3 के अंदर मिलेगी। Schedule F F, schedule F F के अंदर ये रखा गया है स्टैंडर्ड्स ऑफ ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन। हमारी आँखों से रिलेटेड जो भी प्रिपरेशंस होती है, जो भी प्रोडक्ट्स बनती है, तो उन सब की डिटेल्स हमें कहाँ मिलेगी? हमें Schedule F F के अंदर मिलेगी। Schedule G, list of substance that are required to be used only under medical supervision या registered medical prescriptioner and which are to be labelled accordingly. इसमें ये बोला गया है जो Schedule G के अंदर ड्रग्स आती है ना, वो बहुत डेंजरस ड्रग आती है, वो हम खुद से नहीं ले सकते हैं, किसी भी मेडिकल सुपरविजन या रजिस्टर्ड मेडिकल प्रेस्क्रिप्शनर की इजाज़त से ही लेनी पड़ती है। अगर कोई registered medical prescriptioner medical supervision permission नहीं देते तो उस मेडिसिन को हम नहीं ले सकते। अब देखते हैं Schedule H. Schedule H के अंदर कौन सी ड्रग्स आती है? List, list of prescription drug. जितनी भी प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स होती है ना, उन सबको Schedule H के अंदर रखा गया है। Schedule H के अंदर जो भी ड्रग्स है उन सब ड्रग्स को हम विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं ले सकते। अब आता है Schedule H X. Schedule H X में ये बोला गया है for curbing the misuse of antibiotic and other drugs. जितनी भी एंटीबायोटिक्स या अदर ड्रग्स की मिसयूज़ होती है तो उन सारी मिसयूज़ को रोकने के लिए जो भी प्रोविजंस लगाया गया है वो सारा हमें कहाँ मिलेगा? Schedule H X के अंदर मिलेगी।
अब ये देखिए Schedule J के अंदर कौन सी ड्रग्स को रखा गया है। डिसीज और ailments which drugs may not purport to prevent और क्यूर। ठीक है, Schedule J के अंदर ऐसी ड्रग्स को डिज़ाइन किया गया है जिस ड्रग को यूज़ करने के बाद हमारी बीमारी तो सिर्फ कंट्रोल में आ सकती है लेकिन प्रॉपर तरीके से ख़त्म नहीं होता है। For example hypertension, diabetes, cancer, TB या एस्थमा की जो मेडिसिन होता है वो सिर्फ डिसीज़ को हम कंट्रोल में लाने के लिए यूज़ करते हैं लेकिन वो प्रॉपर तरीके से ठीक नहीं हो सकता है। और कोई भी डॉक्टर्स या फार्मासिस्ट ये दावा नहीं कर सकता कि इस मेडिसिन को यूज़ करने से आपका बीमारी अच्छी तरीके से ठीक हो जाएगी। फिर बाद में आया Schedule K। Schedule K में drugs exempted from certain provisions relating to the manufacturers of drugs. Schedule K के अंदर ऐसी मेडिसिन की लिस्ट आती है जिस मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करने टाइम हमें गवर्नमेंट की तरफ से पूरी तरीके से छूट मिलता है, उसमें कुछ भी रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करना पड़ता है। फिर बाद में आ गए Schedule L one. Schedule L one के अंदर ये बोला गया good laboratory practices and requirement of premises and equipment level. ये बोला है कि एक गुड लेबोरेटरी प्रैक्टिसेस के लिए हमें प्रीमाइसेस और के इक्विपमेंट लेवल पे क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी तो उन सब की जानकारी हमें Schedule L one के अंदर ही मिलेगी। फिर बाद में आया Schedule M। Schedule M में good manufacturing practices, requirement of factory premises, plants and equipment. ठीक है, एक गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस के लिए हमें कौन-कौन सी इक्विपमेंट या प्लांट्स की ज़रूरत होगी फैक्ट्री लेवल, इंडस्ट्री लेवल पे, तो उन सब की जानकारी आपको कहाँ मिलेगी? Schedule M के अंदर मिलेगी। Schedule M one, Schedule M one requirement of factory premises it's for manufacturers of homeopathic preparations. अगर आप कोई होम्योपैथिक मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो तो उसके लिए आपको कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, उन सब की डिटेल्स आपको कहाँ मिलेगी? Schedule M one के अंदर मिलेगी। Schedule M one को भी अदर अदर पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जैसे पार्ट वन ए, इसमें ये कहा गया है sterile products, parenterals and ophthalmic. जो भी पेरेंट्रल्स और ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट्स बनता है तो उन सब के लिए कौन-कौन सी इक्विपमेंट और कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है वो आपको कहाँ मिलेगा? Schedule M one की पार्ट वन ए में मिलेगी आपको। फिर बाद में Schedule M one की पार्ट वन बी में क्या मिलेगी आपको? जो ओरली सॉलिड्स बनेगी तो उन सब की डिटेल्स मिलेगी। Schedule M one की पार्ट सी में मिलेगी ओरल लिक्विड जो बनेगी तो उनका डिटेल्स आपको मिलेगी। फिर पार्ट डी में मिलेगी टॉपिकल जो, हम्म, चीज़ें बनेगी तो उन सब की डिटेल्स मिलेगी। फिर बाद में Schedule M two, Schedule M two में ये बोला गया requirement of factory premises it's for manufacturers of cosmetic. अगर आप कोई कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स बनाओगे, मैन्युफैक्चर करोगे तो उसके लिए आपको कौन-कौन सी फैक्ट्री प्रीमाइसेस लेवल पे कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उन सब की डिटेल्स कहाँ दिया हुआ है, एम टू में दिया हुआ है, आपको वहाँ से जानकारी मिलेगी। अब आता है schedule M three. Schedule M three में requirement of factory premises for the manufacturers of medical devices. अगर आप कोई मेडिकल डिवाइसेस की मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उन सब की इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ मिलेगी, Schedule एम थ्री में मिलेगी। Schedule एन, Schedule एन में क्या दिया गया है, list of minimum requirement for efficient running of a pharmacy. अगर कोई न्यू फार्मेसी खोलना चाहते हैं तो उनके लिए मिनिमम कितनी इक्विपमेंट या कितनी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उन सब की जानकारी Schedule एन के अंदर रखा गया है। फिर बाद में Schedule ओ, Schedule एक ओ के अंदर क्या रखा है, स्टैंडर्ड फॉर डिसइंफेक्टेंट फ्लूइड्स, ठीक है, जो भी डिसइंफेक्टेंट फ्लूइड्स होती है तो उन सब की स्टैंडर्ड Schedule ओ के अंदर रखा गया है। For example alcohol, chlorine and chloride compound या आयोडीन्स, ये सब क्या है, डिसइंफेक्टेंट है। और इन सब के बारे में अगर डिटेल्स निकालना चाहते हो आपको क्या करना पड़ेगा, Schedule ओ के अंदर जाके देखना पड़ेगा। Schedule ओ को भी अदर पार्ट में डिवाइड किया गया है, जैसे पार्ट वन में provisions applicable to the black fluids and white fluids. अगर कोई डिसइंफेक्टेंट के ब्लैक फ्लूइड्स और वाइट फ्लूइड्स की स्टैंडर्ड के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको Schedule ओ की पार्ट वन के अंदर जाके देखना पड़ेगी। फिर बाद में पार्ट टू, ठीक है, provisions applicable to other fluids, उसमें जो वाइट कलर और ब्लैक कलर है उसके अलावा जितनी भी कलर की फ्लूइड्स बनती है डिसइंफेक्टेंट की तो उन सब के डिटेल्स पार्ट टू में मिलेगी। फिर बाद में आ गई Schedule पी। Schedule पी में लाइफ पीरियड ऑफ ड्रग्स, किसी भी ड्रग्स की एक्सपायरी डेट कितनी होगी तो उसकी जानकारी Schedule पी के अंदर दिया हुआ रहता है। फिर बाद में Schedule P one, Schedule P one में pack size of a drugs, किसी भी ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग के बाद उसको मार्केटिंग करवाने से पहले पैकिंग करनी पड़ती है, तो उसकी जो पैकिंग है ना, तो पैकिंग की साइज़ कितनी होगी तो उन सब की जानकारी Schedule पी वन के अंदर दिया हुआ रहता है। फिर बाद में Schedule क्यू, Schedule क्यू में list of coal tar colour permitted to be use in cosmetic. अगर कोई कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट्स आप बनाओगे तो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के अंदर कौन सी कलर्स ऐड किया जाएगी तो उन सब की जानकारी Schedule क्यू के अंदर मिलेगी। फिर बाद में आ गई Schedule Q one, list of colour permitted in shop, ठीक है, अगर कोई साबुन मतलब शॉप बनाना चाहते हो तो उसके अंदर बहुत अलग-अलग कलर आते हैं, तो किस शॉप में कौन सी कलर डाला जाता है तो उन सब की जानकारी Schedule क्यू वन के अंदर रखा जाता है। अब आता है Schedule आर, ठीक है, Schedule आर के अंदर standard for condoms made of rubber latex and other mechanical contraceptive, ठीक है, इसमें ये कहा गया है कि रबर लेटेक्स से जो भी कंपाउंड बनता है तो उन सब की लिस्ट कहा है हमारी Schedule आर के अंदर रखा गया है, जैसे फॉर एग्जांपल कंडम। फिर बाद में Schedule R one, R one में स्टैंडर्ड फॉर मैकेनिकल कंट्रासेप्टिव, ठीक है, जो भी मैकेनिकल कंट्रासेप्टिव बनता है तो उन सब के स्टैंडर्ड के बारे में अगर किसी को जानकारी चाहिए तो वो उसको Schedule R one में जाके देखना पड़ेगा। फिर बाद में आई Schedule S, standard for cosmetic. जितनी भी कॉस्मेटिक होती है तो उन सब के स्टैंडर्ड कहाँ रखा जाता है? Schedule S के अंदर रखा जाता है। फिर बाद में Schedule T, Schedule T के अंदर good manufacturing practices for Ayurvedic Siddha Unani medicine. किसी भी आयुर्वेदिक सिद्धा और यूनानी मेडिसिन की गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस के लिए क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी तो उन सब की जानकारी Schedule T के अंदर रखा जाता है। फिर Schedule T को भी अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया गया है, जैसे कि पार्ट वन में गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस है, पार्ट टू ए में list of machinery equipment and minimum manufacturing practices for the manufacturers of various categories of Ayurvedic Siddha systems of the medicine. मतलब जो भी Ayurvedic and Siddha systems of the medicine है उसको बनाने के लिए कौन सी मशीनरी इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी तो उन सब की लिस्ट Schedule T की पार्ट टू ए में रखा हुआ है। फिर बाद में पार्ट टू की B, list of machinery equipment and minimum manufacturing premises for the manufacturers of various categories of Unani system. कोई भी यूनानी सिस्टम की मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, यूनानी सिस्टम की जो मेडिसिन है उनकी मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए कौन सी मशीनरी इक्विपमेंट की ज़रूरत होगी तो उन सब की डिटेल्स कहाँ रखा हुआ है, पार्ट टू बी में रखा हुआ है, ठीक है। फिर बाद में part two C, list of equipment requirement for the in house quality control section. Quality control sections में कौन कौन सी इक्विपमेंट की ज़रूरत होगी तो उन सब की डिटेल्स कहाँ पे दिया हुआ है, Schedule T की पार्ट टू सी में दिया हुआ है। फिर बाद में T A, forms of records of utilizations of raw material by the Ayurvedic Siddha Unani manufacturing unit, ठीक है। जो भी आयुर्वेदिक सिद्धा और यूनानी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है तो उसमें कौन कौन सी रॉ मटेरियल की ज़रूरत होगी तो उन सब की डिटेल्स Schedule T A में रखा हुआ है। फिर बाद में आ गए Schedule U. Schedule U के अंदर क्या है, particular to be shown in manufacturing record drugs. किसी भी ड्रग्स की मैन्युफैक्चरिंग रिकॉर्ड क्या है, Schedule U के अंदर रखा हुआ रहता है। फिर बाद में आ गई Schedule U one, particulars to be shown in manufacturing raw material and analytical records of cosmetic. किसी भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स की रॉ मटेरियल्स और एनालिटिकल जो रिकॉर्ड होता है तो उन सब की डिटेल्स कहाँ रखा हुआ रहता है, Schedule U one के अंदर रखा हुआ रहता है। अब आता है Schedule B. Schedule B के अंदर कौन सी ड्रग्स को रखा गया है, स्टैंडर्ड फॉर पेशेंट और प्रोप्राइटरी मेडिसिन। जितनी भी पेटेंट और प्रोप्राइटरी मेडिसिन की स्टैंडर्ड होती है ना तो उन सबको Schedule B के अंदर रखा गया है।
Schedule W, schedule W के अंदर list of drugs which is to be marketed under generic names only. Market में जो भी जेनेरिक नेम से मेडिसिन सेल होती है ना, तो उन सब की डिटेल्स कहाँ रखा गया है? Schedule W के अंदर रखा गया। Schedule X, schedule X के अंदर list of drugs which import, manufacturers and sales, labelling and packagings are government by special provisions. List of habit forming narcotic and psychotropic substance. जितनी भी नार्कोटिक और साइकोट्रोपिक सब्सटेंस होती है ना, तो उन सब की import, manufacture, sales, labelling, packaging, इन सब के लिए गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या प्रोविजंस लगाया गया है, वो सारा प्रोविजंस कहाँ मिलेगी हमें? Schedule एक्स के अंदर मिलेगी। Schedule Y, schedule Y में ये बोला गया है requirement and guidelines for permissions to import and manufactures of a new drugs for sales और टू अंडरटेकिंग क्लिनिकल ट्रायल। जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती है ड्रग्स या इंपोर्ट करवाते हैं तो उन सब के लिए कैसे हमारी क्लिनिकल ट्रायल होती है, तो उन सारी क्लिनिकल ट्रायल्स की डाटा सब कुछ हमें कहाँ मिलेगा? Schedule वाई के अंदर मिलेगा। अब हम कुछ इम्पोर्टेंस अमेंडमेंट के बारे में डिस्कस करेंगे जो Schedule to the rules की है, ठीक है। सबसे पहले कब अमेंडमेंट किया गया था? 1982 में। Schedule E I and L होया drop it, schedule G and H होया revised and schedule X was introduce. 1982 में schedule E I and L को हटाया गया था। Schedule ई की जगह पे ई वन को लाया है, आई की जगह पे कुछ नहीं लाया है और Schedule L की जगह पे एल वन को लाया गया था। और Schedule जी एंड एच में रिवीजन किया गया है और Schedule X को इंट्रोड्यूस करवाया है। 1982 से पहले Schedule X नहीं था, 1982 में Schedule X को लाया गया है। फिर बाद में जो अमेंडमेंट किया गया है वो है 1988 में किया गया है। Schedule M incorporating GMP good manufacturing practices was amended and Schedule Y pertaining to clinical trial of newer drug formulations was incorporated. ठीक है, 1988 से पहले Schedule M का मतलब सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग था, तो फिर बाद में इसको चेंजिंग करके 1988 में एम में गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस को ऐड कर दिया गया है और Schedule Y पहले नहीं था 1988 से पहले, 1988 में Schedule Y को भी लाया गया as a clinical trial reports को एंट्री करवाने के लिए, ठीक है। फिर बाद में जो अमेंडमेंट किया गया है वो 2000 में किया गया था। 2000 में कौन सी अमेंडमेंट हुआ था देखिए, Schedule T of Ayurvedic Siddha and Unani medicine was introduce in 2000। मतलब जितनी भी आयुर्वेदिक, सिद्धा और यूनानी मेडिसिन थी तो उन सब की डाटा को एंट्री करवाने के लिए या उन सब की जानकारी के लिए Schedule T को लाया गया है 2000 में। फिर बाद में जो अमेंडमेंट किया गया है वो 2011 में किया गया है। Schedule H X for curbing the misuse of antibiotics and other drugs, ठीक है।
2011 से पहले Schedule HX नहीं था और हमारी जो एंटीबायोटिक थी उसकी मिसयूज़ बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो उन सारे मिसयूज़ को रोकने के लिए 2011 में एक नई शेड्यूल्स लगाए जिसका नाम है Schedule HX, और इसमें जितनी भी एंटीबायोटिक थी तो उन सब की मिसयूज़ को रोकने की जो भी रूल्स रेगुलेशंस है उन सब की डाटा एंट्री किया गया है। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को schedules to the Act and schedules to the rules के बारे में पूरा बताई और साथ में नोट्स भी प्रोवाइड कर दी। आप लोग अच्छे से पढ़ लेना। अगर आप लोगों को वीडियो अगर अच्छी लगी तो आप लोग वीडियो को like, share, comment and subscribe ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।